नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है दिनेश और आज हम बात कने वाले ADSL और VDSL के बारे में जिहां इसमें क्या difference होता है और यह किस तरह से हमें affect करता है इसमें speed लग लग किस तरह से मिलती है और यह किस तरह से हमें इसे जान सकते हैं कि इसमें basic difference कहां होता है तो बात कर लेते हैं कद गधिसमें फूर इसमें त्यरी उन्हें बेस्टीमें जो पीरीपिकल that जो में लेकिन वहीं बात कर लेते हैं व्यर्ट बीएसल कि इसमें भी आमें थीन ही यहें करेशन देखने को मिलती हैं VDSL, VDSL 2 and VDSL V Plus इसमें हमें जो स्पीड डाउलोड जो maximum स्पीड देखने को मिलती है वो मिलती है हमें 55 Mbps, 100 Mbps और 300 Mbps की लेकिन इसमें बेसिक डिफरेंस कहां आ जाता है किस तरह से ये दोनों अलग हैं वो बात कर लेते हैं जो कि ADSL है asymmetrical digital subscriber line same वही line, वही settings हमें VDSL में देखने को मिलती है लेकिन जो कि ISPN पे कुछ changes किया जाते हैं उस changes के जरिए VDSL line में हमें very high bit rate digital subscriber line जो इक इसकी full form है इसी से हम समझ जाते हैं कि very high bit rate यानि कि बहुत ज़्यादा speed इसमें speed काफी बढ़ जाती है ADSL और VDSL में basic difference यही है कि जो ADSL में frequencies को use में लिया जाता है data को transmit करने के लिए उससे कहीं ज्यादा बड़ी frequencies को यानि higher frequencies को VDSL में use किया जाता है data transmission के लिए बस यही basic difference के चलते हैं जो back end पे कुछ hardware changes होते हैं उसे की जरी हमें उसी same digital subscriber line page जिसमें हम voice and data simultaneously use कर पाते हैं एक बहुत high internet connection मिल पाता है जिसे हम VDSL के नाम से चामते हैं I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा अगर कोई सवाल या सुजावा रहते हैं निचे comments में बताइए वीडियो को like करें share करें subscribe करें बेल आइकन को दबाना मत बुझाए